तो चलो बात करते हैं अभी crypto world में इस टाइम क्या चल रहा है थोड़ी सी यहां पे confusing signals आ रहे हैं crypto side से and I will try to say कि मेरा interpretation क्या है उन signals का बाकि आपकी मरजी है आप किस चाइब से trade करना चाहेंगे उस पर let's get started अगर आप नए है चैनल पर तो subscribe करना मत भूलना and like कर देना वीडियो को अगर आपको अच्छे लगती है तो चलो सबसे पहले हम देखते हैं Elon Musk के tweet को तो कल रात को Elon Musk ने around 2 बजे के अस-पास यहां पे 3, इंचा tweets करेते तो पहला था कि I spoke with someone with North American Bitcoin miners तो basically हमने देखा कि चाइना ने mining ban कर दिये तो इस ताइम जो North American miners है वहां पर उन्होंने Bitcoin mining की setups कर रहे हैं और इन्होंने Elon Musk से बात करी कि हम committed है green energy को use करना renewable energy को use करना for mining तो यहां पर Elon Musk ने यह tweet करके ऐसे कोई signal नहीं दिया है कि Tesla will start accepting again but उन्होंने बोला है कि मैंने बात करी है and it might be fruitful okay तो यहां पर उन्होंने यह indicate किया है इसके बाद हमने देखा माइकल सेलर जो की एक और बहुत बड़ा नाम है crypto industry में उन्होंने यहां पर इस tweet को quote किया और यहां पर उन्होंने अपने हिसाब से लगा कि मैंने host करवाई meeting उसके बाद हमने देखा कि dogecoin को लेके भी यहां पर दो tweet करे गए है और उसके बाद हमने देखा dogecoin के price को spike होते वे बट वह बहुत जल्दी recover हो गया मतलब नीचे आगया था वापस तो basically अभी इतना फरक नहीं पढ़ रहे लोगों को dogecoin का price देख के हमें लग रहा है कि Elon Musk की tweets are getting a little bit of ignored right now तो अगर हम देखेंगे dogecoin का price अगर हम one hour mark पर जाके देखें I guess 30 minutes तो यहां पर आपने देखा कि spike आई एंड उसके बाद यह वापस नीचे आ गया तो market में अभी भी थोड़ा सा bearish trend हमने देखने को मिल रहा है इसके बाद हम बात करते हैं चार्ट की तो आप देख सके हैं कि हमने कल आप से share किया था head and shoulder model तो इसको हम जड़ा shift करते है four hour charts पे तो head and shoulder model हमने आपको shift यहां पे बनाया था और हमने दो possible आपको यहां पे resistance दी थी एक 38 पी दी थी और एक ऊपर वाली दी थी 40 पे तो 40 वाली resistance से bounce back कर गया है और हम पूरा एक सीधा V shape देखने को मिला है जिसा हमने यहां पे predict किया था अगें trade charts मार्केट manipulation में काम नहीं करते हैं बट हमें एक ठीक ठाक वाइटन यहां देखने को मिल रहा है और यहां से अगर यह नीचे जाता है तो हम इस chart को follow कर सकते है chart आपको हमारी telegram चैनल पे मिल जाएगा जो आप join कर सकते हैं लिंक सारे आपको description में मिलेंगे तो यहां से अगर यह नीचे जाता है जो कि हमें red lines दिखी रही हैं तो शायद जाए तो यहां पर एक buying opportunity हो सकती है उसके बाद I think यह दुपारा उपर जाएगा और यहां पर थोड़ी तेर शायद bitcoin अपना time spend कर सकता है बट इसके अराबा एक और possibility है अगें ट्रीट चार्ट हम के बस्टेडी करते हैं दे आ नौट accurate 100% हम guarantee नहीं दे सकते बट काफी सारे patterns हमें सेम देखने को मिलते हैं तो एक possibility और है कि bitcoin यहां से यहां तक इस zone में अपना movement करेगा तो यह चीज हमें देखनी है कि यह movement अगर होती है तो यहां पर एक scalping opportunity बनती है और यह अगर movement continue होती है तो हमें एक breakout zone मिलेगा और हम finally 40,000 को पार कर सकते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि 42,000 की next resistance है तो 42 से अगर rejection मिलता है तो भी हम वापिस यहां आ सकते हैं इस zone पर हम वापिस आ सकते हैं 42 की rejection के बाद तो वो भी अपको ध्यान में रखना है जब तक हम 42 से उपन नहीं चल जाते है I will say कि हम still bearish trend में रहेंगे इसके बाद एक और अच्छी news है crypto fair index it has improved 22 में चला गया है कल हमने देखा था कि 10 पे था तो काफी ज्यादा जब हुआ है Elon Elon Musk के tweet के बाद and वो हमें inflow से दिख रहा है Bitcoin ने इतना बड़ा जोगे candle बनाया है green यह हमारे Elon Musk के tweet के बाद है and 38 के rejection 38 से वो rejection लेने ही वाला था तब तक ही Elon Musk ने tweet कर दिया तो I will say it's highly manipulative obviously but इसमें क्या strategy हम follow कर रहे हैं मैं personal अपनी strategy बता रहा हूं अगर आपको follow करनी है तो बाद में comments में अपना research कुद करें तो मैंने कुछ price points share करें थे telegram पर and Sol जैसे coins है उसमें Solmatic JRT KSM वगेरा थे उसमें तो हम उनको buy कर रहे हैं उन price points पे वो जब भी आ रहे है coins या उससे नीचे आ रहे हैं तो मैं उनको buy कर रहा हूं चाहे उसके बाद वो dump आए ना आए क्यों में वो जो price points है जैसे ADOS में $1 पे तो वो पके price points है मतलब वो safest price points है जब market recover होगा तो उन price points को वो पार कर लेगा profit तुम्हें मिल जाएगा इसलिए उन price points को मैं पकड़ रहा हूं and मैंने buy करना start किया है तो अभी काफी सारे उसमें buy order लगे हैं and यह सारे के सारे automatically flexible staking पे चले जा रहे हैं मतलब कि यह जो आपको दिख रहे है 0.0001 यह मेरे staking rewards है मतलब interest मिल रहा है मुझे इन में तो मैं इनको long term के लिए store कर रहा हूं अपना portfolio धीरे-धीरे build कर रहा हूं and मैंने आप देख सकते हो अच्छा घासा यहां पे USDT बचा के रखा हुआ है ताकि अगर market crash करत है तो मैं dip पे buy कर सकूं and यहां पे average अपना out कर सकूं तो average out करना भी important है and इसमें से मैं 20% से 40% use करूंगा cable अगर next dip होती है इसके अलावा मेरे और extendies में भी पड़े हुए है funds तो मैं उनको भी use करूंगा okay so ध्यान रखना कि यह जो tweets है Elon Musk के market manipulation ऐसे भी हो सकती है कि यहां पे उन्होंने high liquidity provide करने के लिए retail investors को वापस बुला लिया है and यहां पे वो सारा अपना profit book कर रहे है and यहां से वो slump कर सकते हैं and यह हम एक नीचे जाला pattern देख सकते हैं फिर यहां buy back करके इसको वापस उपर ले जा सकते हैं तो यह चीज़ अब ध्यान में रखना वहीं आप first न लोट कर सको तो यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी है again बाकी आपकी मरजी है आपकी trading strategy अलग है आपका हो सकता है fund capacity अलग हो उस पे आप करें ट्रेड okay and Elon Musk पर थोड़ी नज़र रखनी है बाकी market sentiments होड़े improve हुए है बट कि यह हो भी सकता है कि बुल ट्राप हो काफी लोगों को लग रहा है यह बुल ट्राप है and across the board अगर हम experts की देखें like और यूट्यूबर्स को अगर हम देखें and जो trading experts होते हैं चार्ड analysts होते हैं उन सब का मानना है कि अभी bitcoin 28 के चिल जा सकता है again मैंने पूरी research करी है उस हिसाब से and मेरे trade charts pattern के हिसाब से भी वह उस side जा सकता है okay but again अगर market manipulation है तो हम एक अलग trend देख सकते हैं cryptocurrency में regulations ना होने की कारण market manipulation हमेशा एक डर बना रहता है तो again अगर आप लोगों को नहीं पता है कि कौन-कौन से coins हमने suggest करे हैं तो मैं आपको एक बार overview दुबारा से दे देता हूं अगर हम markets में जाएं तो मैंने favorite करें में वह coins तो यहां पर आप देखो कि तो Solana है जो $30 या उससे नीचे मैंने recommend किया है फिर KSM है जो $300 या उससे नीचे फिर BNB है $250 या $300 की range में वैसे मैं $250 पर buy कर रहा हूं Bitcoin हमने $30,000 पर है इसके बाद Ethereum Classic हमारा $45 के आसपास है Uni हमारा $15 है Litecoin हमारा $150 से नीचे है Dot हमारा $20 या उससे नीचे है link भी $20 से नीचे है ADA $1 पर है okay and ruin coin है जो नया coin मैंने ढूंडा है और अभी मैंने यह telegram पर नहीं करा है बट इसका हमने $10 रखा है फिर है एक coin जिसका नाम है AR AR को भी हमने $10 पर रखा है GRT 0.75 and EGL मतलब enroll gold I think इसका नाम enroll gold है तो वह $80 पर buy करूंगा and Luna $8 से नीचे I am grabbing तो मतलब थोड़ा सा मैंने ले लिया है and I am waiting it to average it out at $4 or something okay so यहां पर यह trades मैं लेके चल रहा हूं अभी इनी coins में मैं bet कर रहा हूं क्योंकि मुझे इनकी recovery पर पूरा भरोसा है बाकि आप अपने हिसाब से लेके चलें कि क्या हो रहा है and आपको buy करना चाहिए नहीं करना चाहिए so this was an overall video सब कुछ wrap up करते वे hopefully आप लोग को अच्छी लगी होगी subscribe कर देना अगर अच्छी लगी like कर देना या फिर comment section में बता देना कुछ अगर आपको missing लगा and I'll see you in the next one